Hello everyone, welcome to the session. आज का जो सेशन है वो काफ़ी खास है क्योंकि आप लोग काफ़ी डिस्कस कर रहे थे और काफ़ी स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस आ रहे थे, बहुत सारे लोगों की क्वेरीज आ रही थी कि मैम जो एग्ज़ाम है वो क्या ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा। कई स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि नहीं ऑफलाइन होगा और कुछ लोग बोल रहे थे कि नहीं पहले के ही तरीके पेपर जो हैं वैसे ही होंगे, सारे के सारे जो शिफ्ट हैं वो सब ऑनलाइन होंगी। तो इस तरीके जो है दो तरह की चीज़ें सामने निकल के आ रही थी, ऑनलाइन ऑफलाइन में डिस्कशन चल रहा था। पर एक चीज़ ऐसी आई है, एक ऐसी नोटिस आई है जिसने कि यहाँ पर ऑफलाइन एग्ज़ाम को लेकर के दावा किया है, यानी कि उससे ये पुष्टि हो रही है कि आपका एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन होगा, यानी लिखित परीक्षा कराई जाएगी। ठीक है, तो अभी हम लोग देखते हैं कि हम लोग ऐसा कैसे कह रहे हैं। तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय, ये जो कि मेरठ का विश्वविद्यालय है, ठीक है, ये यूनिवर्सिटी से उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा एक इन्होंने आ, कह सकते हैं कि एक लेटर जो है जारी किया है या प्राचार्य के पास एक एप्लीकेशन दी है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि आप लिखित परीक्षा कराने के हेतु परीक्षा केंद्रों के संबंध में हमें अपने जितने भी कॉलेजेस हैं उसकी लिस्ट दीजिए। ठीक है, जितने भी जो है विभिन्न भर्तियों के हेतु लिखित परीक्षा हेतु परीक्षा केंद्रों के संबंध में यहाँ पे लिस्ट मांगी गई है। ठीक है, ताकि जल्द से जल्द जो है सेंटर को अलॉट किया जा सके। यानी कि इससे ये बात क्लियर सामने आ रही है कि पेपर आपका पूरी तरीके ऑफलाइन कराने की तैयारी है। अच्छा, अब अगर यहाँ पे सेंटर अलॉट करने के लिए बात की जा रही है, यानी कि बहुत जल्द जो है वो सेंटर अलॉट कर दिए जाएंगे, में भी नो डाउट है। यानी कि अगर कोई ये सोच के बैठा है कि हाँ तीन से चार महीने अभी और मिलने वाले हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। टाइम जो है बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है। तो इसी लिमिटेड टाइम में आपको जो है अपना स्मार्ट वर्क करना है। कोशिश करिए स्मार्ट वर्क करके अपना जो तैयारी है उसे कंटिन्यू करके जल्द से जल्द जो है सिलेक्शन लेने की कोशिश कीजिए। जैसा कि आज आप देख सकते हो नोटिस आई है, आगे भी अगर कोई भी ऐसी अपडेट आएगी तो वो आपको तुरंत जो है वो चैनल पर दी जाएगी। पर फिलहाल के लिए जो है ये एक बिग अपडेट आई है। अच्छा, डेट की बात करें कि क्या डेट कही गई है या कुछ बताया गया है कि कब तक एग्ज़ाम होगा, तो अभी देखो डेट के बारे में तो कुछ भी नहीं ऐसा कहा गया है, कोई पर्टिकुलर डेट जो है वो नहीं बताई गई है, ना हमें पता चला है। लेकिन हाँ, एक आप जो है आइडिया ज़रूर लगा सकते हो अपने अकॉर्डिंग कि अगर अभी जो है यहाँ पर सेंटर की लिस्ट मांगी गई है, चुनाव आपके ऑलमोस्ट हो ही चुके हैं, तो बहुत जल्द ही एग्ज़ाम जो है वो होने वाले होंगे, ठीक है। तो ये एक हमारा रफ आइडिया है कि कब तक क्या एग्ज़ाम जो है वो हो सकते हैं। लगभग एक से डेढ़ महीना जो है आपको और मिल सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे डेफिनेटली तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन पर इतना टाइम जो है एटलीस्ट कॉलेज अलॉट होने में और काफ़ी सारे जो चीज़ें हैं वो होंगी, तो शायद इतना टाइम तो लग सकता है, ठीक है। फिर भी आप जो है कम से कम टाइम सोच के चलो, अगर मिलता है टाइम तो वो आपका एक बोनस है, आपका एक प्लस पॉइंट है, पर अगर नहीं मिलता है तो फिर भी आपको अपनी तैयारी ऐसी रखनी चाहिए कि आप यहाँ तक अच्छे से पहुँच पाओ। और वैसे भी ये री एग्ज़ाम है, तो री एग्ज़ाम है स्टूडेंट्स, यानी इसका मतलब है कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो ऑलमोस्ट अपने पहले एग्ज़ाम में तैयारी अच्छी कर चुके थे, ठीक है। तो अब री एग्ज़ाम ने उन्हें दोबारा से मौका दिया है कि हाँ आप अपनी प्रतिभा जो है वो दोबारा साबित कीजिए। और कई लोग ऐसा जो कि क्लेम कर रहे थे कि हाँ पेपर में धांधली हुई है, नकल हुई है, पेपर लीक हो गया है, तो उस वजह से आपका री एग्ज़ाम कराया गया था, वो सारी चीज़ें आप लोग अच्छे से जानते हैं, ठीक है। अब इसी चीज़ को हमें देखिए, जिन लोगों का भी ऑलमोस्ट पेपर अच्छा गया था पहली बार, उनसे तो अपील है ही, और जिनका पेपर ठीक ठाक हुआ, एवरेज हुआ, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं गया, ऐसे भी लोग होंगे, तो उनसे भी रिक्वेस्ट है कि कोशिश करके आप जो अपना फ्यूचर बदल सकते थे उसे बदल दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि काश दोबारा से पेपर हो जाए जिसका अच्छा नहीं हुआ होगा, ठीक है। और वो लोग ऐसा सोच रहे होंगे कि अगर दोबारा से होता तो हम लोग तीन चार महीने अगर हमें मिलते तो हम अच्छे से तैयारी करके अपना पेपर जो है वो अच्छे से देते। तो अब यहाँ पे आपको टाइम भी मिल गया, तो आप अपनी किस्मत अभी भी चेंज कर सकते हो। बस इतना है कि आपको मेहनत जो है वो अच्छे से करनी होगी, और मेहनत यानी कि हार्डवर्क ही सब कुछ नहीं है, अब चीज़ें हमारी स्मार्ट वर्क से ही काम करती हैं। तो उसी जगह हमें दस दस घंटे पढ़ाई नहीं करनी है, हमें पाँच घंटे में ही ऐसा पढ़ना है कि हमारे सारा चीज़ें जो है वो कवर हो सके ना। तो तभी हमारी स्ट्रेटजी जो है वो अच्छी रहेगी, तभी हम आगे कुछ बढ़िया कर पाएंगे। तो इसी उम्मीद के साथ कि आपको कोई भी जो है अब डाउट नहीं रहा होगा कि पेपर ऑनलाइन होना या ऑफलाइन। फिलहाल अगर आगे चल के कोई भी अगर बड़ी अपडेट आती है किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग, ठीक है, इससे रिलेटेड किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग अगर कोई आपकी बिग अपडेट आती है तो आपको जल्द से जल्द जो है वो चैनल पर बताया जाएगा, ठीक है। फिलहाल आपको ऐसे ही तैयारी करनी है, पेपर चाहे ऑफलाइन होता या चाहे ऑनलाइन होता, आपकी तैयारी में तो कोई भी रुकावट नहीं आनी थी। पर यहाँ पर एक चीज़ से थोड़ा सा जो है स्टूडेंट्स को राहत भी मिल गई होगी, क्योंकि उन्हें पता चल गया कि पेपर जो है वो किस मोड। तो ये भी चीज़ अपने आप में थोड़ा जो है पता चल जाता है तो अच्छा लगता है, बढ़िया लगता है, ठीक है। चलिए, तो आई होप अब आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। कोई भी डाउट होता है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा <clears throat> अगर आपने अभी तक ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो ऐप ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा womenia का। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।